नारियल पानी पीने से जिल्द में नमी बरकरार रहती है। मेथी के बीज रात भर पानी में भिगोकर पीने से बालों का झड़ना कम होता है। लीमू का रस और शहद मिलाकर चेहरे पर लगाने से जिल्द निखर जाती है। आलू का रस आँखों के गिर्द हलकों पर लगाने से हलके कम होते हैं। अंडे की सफ़ेदी का मास्क चेहरे पर लगाने से जिल्द सख्त होती है। तरबूज के बीज का पाउडर पानी में मिलाकर पीने से जिस्म की गर्मी कम होती है। बादाम का तेल लगाने से बाल मजबूत और चमकदार होते हैं। प्याज का रस जिल्द पर लगाने से दाने और कील मुहासे ख़त्म होते हैं। दूध में हल्दी मिलाकर पीने से जिस्मानी दर्द में आराम मिलता है। एलोवेरा जेल लगाने से सूरज की तमाज़त से जिल्द महफूज रहती है। लीमू का रस और नारियल का तेल मिलाकर बालों में लगाने से खुश्की ख़त्म होती है। शहद और दही का मास्क चेहरे पर लगाने से जिल्द नरम व मुलायम होती है। केले का मास्क बालों में लगाने से बाल नरम और चमकदार होते हैं। चने का पानी पीने से हाजमा बेहतर होता है। काली मिर्च और शहद का मिक्सचर खाने से खांसी में आराम मिलता है। नीम के पत्तों का पेस्ट लगाने से जिल्द की खारिश ख़त्म होती है। कलौंजी के तेल का इस्तेमाल जिस्मानी ताकत बढ़ाता है। ज़ैतून का तेल चेहरे पर लगाने से जिल्द नरम व मुलायम होती है। इलायची चबाने से मुंह की बदबू ख़त्म होती है। पुदीने के पत्तों का पानी पीने से सीने की जलन में आराम मिलता है। अदरक का रस पीने से मैदे की तकलीफ़ में राहत मिलती है। आंवला का रस पीने से बालों की सेहत बेहतर होती है। दूध में शहद मिलाकर पीने से नींद बेहतर होती है। तरबूज का रस पीने से जिस्म की गर्मी कम होती है। दही का मास्क बालों में लगाने से बाल नरम और चमकदार होते हैं। हल्दी और शहद का मिक्सचर लगाने से ज़ख्म जल्द भर जाते हैं। नींबू का रस पीने से जिस्म से जहरीले मादे खारिज होते हैं। खीरे का रस पीने से जिस्म की गर्मी कम होती है। नारियल का तेल और एलोवेरा जेल मिलाकर लगाने से बाल नरम और चमकदार होते हैं। शहद और दालचीनी का मिक्सचर खाने से जिस्मानी दर्द में आराम मिलता है। प्याज का रस पीने से हाजमा बेहतर होता है। लीमू का रस और शहद मिलाकर पीने से जिस्म से जहरीले मादे खारिज होते हैं। नारियल का तेल लगाने से जिल्द नरम और मुलायम होती है। कलौंजी के बीज खाने से जिस्मानी ताकत बढ़ती है।
सरसों के तेल से मालिश करने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। नारियल का तेल लगाने से बाल नरम और चमकदार हो जाते हैं। हल्दी और दूध का मिक्सचर पीने से सर्दी और खांसी में आराम मिलता है। नीम के पत्तों का पानी पीने से खून साफ होता है। अदरक की चाय पीने से मैदे की तकलीफ़ में राहत मिलती है। पुदीने का अर्क पीने से सीने की जलन में आराम आता है। शहद और दालचीनी का मिक्सचर पीने से वज़न कम करने में मदद मिलती है। एलोवेरा का जूस पीने से जिल्द के मसाइल में बेहतरी आती है। लौंग का तेल लगाने से दांत के दर्द में फौरी आराम मिलता है। मेथी के बीज का पानी पीने से बालों का झड़ना कम होता है। दही का मास्क चेहरे पर लगाने से जिल्द चमकदार और नरम होती है। लीमू का रस और शहद पानी में मिलाकर पीने से जिस्म से जहरीले मादे खारिज होते हैं। पुदीने की पत्तियों को चबाने से मुंह की बदबू ख़त्म होती है। जैतून के तेल का मालिश करने से जिल्द नरम और मुलायम होती है। हल्दी और शहद का पेस्ट लगाने से ज़ख्म जल्द भर जाते हैं। कलौंजी के बीज खाने से जिस्मानी ताकत बढ़ती है। नारियल का तेल और लीमू का रस मिलाकर लगाने से बालों में खुश्की कम होती है। नींबू और पुदीने का अर्क पीने से हाज़मा बेहतर होता है। गुलाब का अर्क चेहरे पर लगाने से जिल्द ताज़ा और निखरी होती है। अदरक का कहवा पीने से गले की खराश में आराम मिलता है। प्याज का रस बालों की जड़ों में लगाने से बाल मजबूत होते हैं। सब्ज़ चाय पीने से मेटाबॉलिज्म तेज़ होता है। केले का मास्क लगाने से चेहरे की जिल्द नरम और मुलायम होती है। नारियल पानी पीने से जिस्म में नमी बरकरार रहती है। शहद और दूध का मिक्सचर पीने से नींद बेहतर होती है। इलायची चबाने से मुंह की बदबू ख़त्म होती है। तरबूज का रस पीने से जिस्म की गर्मी कम होती है। पपीते का मास्क चेहरे पर लगाने से जिल्द चमकदार होती है। अनार का जूस पीने से खून की कमी दूर होती है। हल्दी वाला दूध पीने से जिस्मानी दर्द में आराम मिलता है। नारियल का तेल और एलोवेरा जेल मिलाकर लगाने से बाल नरम और चमकदार होते हैं। नीम के पत्तों का पेस्ट लगाने से जिल्द की खारिश ख़त्म होती है। तुलसी के पत्ते चबाने से नज़ला और ज़ुकाम में आराम मिलता है। खजूर खाने से जिस्म में तवानाई बढ़ती है। आंवला का रस पीने से बालों की सेहत बेहतर होती है। दूध में शहद मिलाकर पीने से जिस्मानी थकावट कम होती है। लीमू का रस पीने से जिस्म से जहरीले मादे खारिज होते हैं। हल्दी और दूध का मिक्सचर पीने से जिस्म में ताकत बढ़ती है। नारियल का तेल गर्म करके बालों में मालिश करें, ये बालों को मजबूत और चमकदार बनाता है।
आंवला का रस और नारियल का तेल मिलाकर बालों में लगाएं। आंवला बालों की सेहत के लिए बेहतरीन है। प्याज का रस निकालकर बालों की जड़ों में लगाएं। प्याज का रस बालों के झड़ने को रोकता है। दही और मेथी के बीज का पेस्ट बालों में लगाने से बाल मजबूत होते हैं। दही बालों को नरम करता है और मेथी बालों को जड़ों से मजबूत करती है। एलोवेरा जेल बालों में लगाएं। एलोवेरा बालों की जड़ों को मजबूत और बालों को नरम और मुलायम बनाता है। हल्दी और दूध का पेस्ट बालों की जड़ों में लगाएं। ये बालों को मजबूत करता है और उनके झड़ने को रोकता है। नींबू और दही का मास्क बालों में लगाने से बाल नरम और चमकदार होते हैं। बादाम का तेल और अंडे की जर्दी मिलाकर बालों में लगाएं। ये बालों को ग़िज़ाइयत फराहम करता है। कलौंजी का तेल बालों में लगाने से बालों का झड़ना कम होता है।